हुलोर्ण वेलवा टू आणेल सो आज मैं बताना हुं आपको कि जो कोलम आलो कास्चिंग करते हैं तो कितने दिन बाद उसका नचेहां को मैं कर n cuk चाहिए . और जए पहले ले वेडियो बना चुका सिर्टन कि Krयोस्ट कितने दिन में में खुलना चाहिए तो आज मैं बताना वाला हूँ रिब शॉर्ट करें डिन चाहिए ऐसे सट्रीग ठीक है तो मैं न dolma क form का स्कूला उट्रीग ऑड और mist ठीक है तो उसी करेंग में चाहिए सट्रीग फ्लेब तो चलिए देख लिए पर के आगे कितने दिन खुलना चाहिए ठीक है तो आप यहाँ पर देख रहे हैं यह is 456 है यह इसका is code जो है वह is 456 है is 456 ठीक है तो इसके according में यहाँ आप देख रहे हैं वर्टिकल formwork to columns देखे वर्टिकल formwork to columns ठीक है 16 से 24 गंट है ठीक है minimum period of before trying ठीक है मतलब आपको कम से कम चौविस सोलर से 24 गंटे आपको सट्रिंग को रखना है उसके बाद आपको खुलना है यानि अगर आप आप आज कास्टिंग कर रहा है तो आपको कल चौविस गंटे बाद उसे आप हटा सकते है ठीक है कॉलन के case में ठीक है 16 गंटे में आप हटा सकते है ठीक है उसका देखें है समझ सकते हैं कि 14 जादा यह सब में है ठीक है और कॉलम के केस में आपको 24 आवर्स ठीक है यानि वन डे एक दिन कम से कम आपको रखना है उसके बाद ही शर्ट्रिंग आपको खोलना है यह दिके IS456 जो कोड होता है उसी काउंडी में बता रहा हूं आपको 16-24 गंटे यहां पे लिखा हुआ देख लिए आप देख सकते हैं तो आप इससे पहले कभी नहीं खोलें कम से कम 16-24 गंटे आपको रखना चाहिए ठीक है तो एक च्छोड़ा से वीडियो है यह और स्लैप के केस में आप 14 दिन कम से कम रख सकते हैं कम से कम चापो 14 दिन से कपहले नहीं खोलना है ठीक है और यह कॉलम के केस में 16-24 गंट है तो मिलते हैं एक स्टूडियो में और यह एक छोड़ा से एक वीडियो था ठीक है थैंक्यों सुभाजिएंग